श्रीमत भागवत महापुरान प्रथमसकंद अध्याय साथ अश्वधामा द्वारा दोप्ती के पुत्रों का मारा जाना और अर्जुन की द्वारा अश्वधामा का मान मर्दन श्री सौनक जी ने पूछा सूत जी सर्वक एव सर्वशक्ति मान व्यास भगवान ने नारज जी का अभिप्राय सुन लिया फिर उसके चले जाने पर उन्होंने क्या किया श्री सूत जी ने कहा ब्रह्मन दी स्वर्श्वति के पक्षिम तट पर श्याम प्रयास नाम का एक आश्रम है वहां रिश्यों के यक चलते ही रहते हैं वहीं व्यास जी का अपना आश्रम भी है उनके चारों और बेर का सुन्दरवन है उस आश्रम में बैट कर उन्होंने आदी पुरुश पर मातमा और उनके आश्रे से रहने वाली माया को देखा इसी माया से मोहित होकर ये जीवतिनों गुणों से अतीत होने पर भी अपने को त्रिगुणात्मक मान लेता है और इस मानता के कारण होने वाले अन Right, को भोगता है यही समज कर उन्होंने परम हंसों की सहीता श्री मात भागवत की रचना की इसके श्रवण मात्र से प्रुशुत्तम भगवान श्री कृष्ण के प्रती परम प्रेम माई भक्ती हो जाती है जिसे जीव के शोक मुह और भै नश्ठ हो जाते हैं उन्होंने इस भागवत सहीता का निर्माण और पुन्रावृत्ती करके इसे अपने निवरित परायन पुत्र श्रीशुक देव जी को पढ़ाया श्री सौनक जी ने पूछा श्रीशुक देव जी तो अत्यंत निवरित परायन है उन्हें किसी भी बस्तु की उपेक्षा नहीं है वे सदा आत्मा में ही रमण रहते हैं फिर उन्होंने किसलिए इस विशाल ग्रंद का अध्यन किया श्रीशुत जी ने कहा जो लोग अज्ञानी हैं जिनकी अविधा की गांट खुल गई है और जो सदा आत्मा में ही रमण रहने वाला है वे भी भगवान की हेतु रहत भक्ती किया करते हैं क्योंकि भगवान के गुड़ ही ऐसे मदुर हैं जो सब को अपनी ओर खीच लेते ह फिर शुक देव जी तो भगवान के भक्तों के अत्यंत प्रिये और स्वेम भगवान वेद्व्यास की पुत्र हैं भगवान की गुड़ों ने उनके हिर्दे को अपनी ओर खीच लिया और उन्होंने उससे विवश होकर ही इस विशाल ग्रंद का अध्यन भी किया शौनक जी अब मैं राजश्री परिक्षित के जनम कर्म और मोक्ष की कथा पांडवों से स्वर्ग राहोन की कथा कहता हूँ क्यूंकि इन ही से भगवान श्री क्रिश्न की अनिकों कथाओं का उदे होता है जिस समय महाभारत युद में कौरव और पांडव दोनों पक्षों के बहुत से वीर वीरगती को प्राप्त हो चुके थे और भीमसेन की गदा के प्रहार से दुर्योधन की जांग तूट चुकी थी तब आश्व ध्हामा ने अपने स्वामी दुर्योधन का प्रिये कार समझकर दुरौपती के सोते हुए पुत्रों के सिर काट कर उसे भेट किये यह गटना दुर्योधन को भी अप्रिये ही लगी क्यूंकि ऐसे नीच करम की सभी निंदा करते हैं उन बालकों की माता द्रूपती अपने पुत्रों का निधन सुनकर अत्यंत दुखी हो गई उनकी आखों में आसु जलकाए वहरों ने लगी अर्जुन ने उसे सात्वरा देते हुए का कल्यानी मैं तुम्हारे आसु तब पोचूंगा जब उस अताताई ब्रहमन धम का सिर गांडिव धनुष से वानों से काड़ कर तुम्हें भेटना कर दूँ और पुत्रों की अत्यस्ची क्रिया के बाद तुम उस पर पैर रख कर स्नान करोगी अर्जुन ने इस मीटी और विचितर बातों से द्रोपती को सात्वना दी और अपने मित्र भगवान श्री क्रिश्न की सला से उन्हें सार्थी बना कर कवचधारन कर और अपने भयान गांडिव धनुष को लेकर वे रत पर सवार हुए तथा गुरु पोत्र अश्वधामा के पीछे दोड़ पड़े बच्चों की हत्या से अश्वधामा का भी मन उन्द्गित हो उठा जब उनसे दूस से ही देखा कि अर्जुन मेरी ओर जप्टे वे आ रहे हैं तब वे अपने प्राणों की रक्षा के लिए प्रित्वी पर जहां तहां भाग सकता था वे भागा रुद्र से भैबीत सूर की भाती भागता रहा जब उसने देखा कि मेरे हाथ के घोड़े ठक गए हैं और मैं बिल्कुल अकेला हूँ तब उसने अपने को बचाने का एक मात्र सादन ब्रहमास्त्र ही समझा यद भी उसे भ्रहमास्त्र लोटाने की विधी मालूम ना थी फिर भी प्राण संकट देखकर उसने आच्मन किया और ध्यानस्त होकर भ्रहमास्त्र का संधान किया उस अस्त्र से अब दिशाओं में एक बड़ा प्रचंड तेज फैल गया अर्जुन ने देखा की अब तो मेरे प्राण पर ही आन बनी है तब उन्होंने श्री क्रिष्ण से प्राथ ना की अर्जुनने कहा श्री क्रिष्ण तुम सचतादंद शुरूप पर मातमा हो तुम्हारी शक्ती अनन्त है तुमी भक्तों को अभे देने वाले हो जो संसार की धदक्ती हुई आग में जल रहे हैं उन जीवों को उससे उबारने वाले एक मात्र तुम ही तो हो तुम प्रकृती से परे रहने वाले आदी पुरुषाक्षात परमेश्वर हो अपनी चित्शक्ती से वही रंग एव निगुण मै माया को दूर भगा कर अपने अद्युत्य सुरूप में इस्तित हो वही तुम अपने प्रभाव से माया मोहिद जीव के लिए धर्माद रूप कल्यान का विधान करते हो तुम्हारा ये अफ्तार पृत्वी का बहार हरन करने के लिए और तुम्हारे अनन्य प्रीमी भाक्तों के निरंतर स्मन ध्यान करने के लिए है श्रीक्रेश्ण क्या है? कहा है? क्यूं आ रहा है? इसका मुझे बिलकुल पता नहीं है भगवान ने कहा अर्जुन ये अश्वधामा का चलाया हुआ ब्रहमास्त्र है यह बात समझ लो कि प्राण संकट उपस्तित होने से उसने इसका प्रयोक तो कर दिया है परन्तु वह इस अस्त्र को लोटाना नहीं जानता है किसी भी दूसरे अस्त्र में इसको दबा देने की शक्ति नहीं है तुम शास्त्र अस्त्र विध्या को भलिभाती जानते हो ब्रहमास्त्र के तेज से ही इस ब्रहमांड की प्रचंड आग को भुजा दो सूत जी कहते हैं अर्जुन विवक्ष वीरों को मारने में बड़े प्रवीर थे भगवान की बात सुनकर उन्होंने आचमन किया और भगवान की परिक्रमा करके ब्रहमास्टर के निवारन के लिए ब्रहमास्टर का ही सध्यान किया ब्रहमनों से वेश्टित उन दोनों ब्रहमास्टर के तेज प्रलैकालीन सूर एव अगनी के समान आपस में टकरा कर सारे आकाश और दिशाओं में फैल गए और बढ़ने लगे तीनों लोगों को जलाने वाले उन दोनों अस्तरों की बड़ी हुई लप्टों से प्रजा जलने लगी और उसे देखकर सबने यही समझा कि प्रलैकार की सारवर्तक अगनी है उस आग से प्रजा का और लोगों का नाश होते दिखकर भगवान की अनुमती से अर्जुन ने उन दोनों को ही लोटा दिया अर्जुन की आँखें क्रोध से लाल लाल हो रही थी उन्होंने जपटकर उस क्रूर अश्वधामा को पकड़ लिया और जैसे कोई रसी से पशु को बांध ले वैसे ही बांध लिया अश्वधामा को बलपूर्वक बांध कर अर्जुन ने जब श्रिविर की ओर ले जाना चाहा तब उसने कमल नयन भगवान श्री कृष्ण के कूपित होकर कहा अर्जुन इस ब्रह्मान धम को छोड़ कर ठीक नहीं है इसको तो मार ही डालो इसने रात में सोई हुए निरपराद बालों को की हत्या की है धर्वबेक्ता पुरुष असावधान मतवाले पागल सोई हुए बालक इस्तरी रत हीन और भैहीन शत्रु को कभी नहीं मारते पर है क्योंकि वैसी आदत को लेकर यदिवेजीता भी है तो वीवेपाप का भागिदारी होता है और उन पापों के कारण नरक गामी होता है फिर मेरे सामने ही तुमने द्रोपती से प्रतिग्या भी की थी कि मानवती जिसने तुम्हारे पुत्रों का वद किया है उसका सिर में लालो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन के धर्म की परिक्षा लेने के लिए इस प्रकार प्रेड़ना की परंतु अर्जुन का हिर्दे महान था यदि भी अर्श्वधामा ने उसके पुत्रों की हत्या की थी फिर भी अर्जुन के मन में गुरु पुत्र को मारने की में पहुचे वहां अपने मृत वहां पर उसने अपने मृत पुत्रों को देखा और ये देखकर उसको काफी दुख हुआ वहां पर उसने मित्र पुत्रों का शोग करती हुई द्रोपती को उसे सौंप दिया द्रोपती ने देखा कि अश्वधामा पशु की तरह बांद कर लाया गया है निदिंतिंत कर्म करने के कारण उसका मुख नीचे की और जुका हुआ है अपना अनिश्ट करने वाले गुरु पुत्र अश्वधामा को इस प्रकार अपमाने देखका द्रोपती का को मलहिर दैकर पैसे भर आया और उसने अश्वधामा को नमशकार किया प्रियोग तथा सहार के साथ समकून सास्त्रों का ग्यान प्राप्त किया है वे आपके अचारत द्रोण की पुत्र के रूप में आपके सामने खड़े हैं उनकी अरधांगनी कृपा अपने वीर पुत्र की ममताप से ही अपने पती का अनुगमन नहीं कर सकी वे अभी जीव व्यधा पहुचाना आपकी योगकार नहीं है जैसे अपने बच्चे के मर जाने से मैं दुखी होकर रो रही हूँ और मेरी आखों में बार बार आँसु निकल रहे हैं वैसे ही इसकी ममतापती ब्रता गौत्मी ना रोए जो छल राजा अपने कुकरत से ब्रहमन कुल को कू उपित ब्रहमन कुल उन राजाओं को सब परिवाश शोकागनी में डाल कर सीग्रही भस्म कर देता है सूत जी ने कहा शौनकादी रिश्यों दुरौपती की बाद धरम और न्याय की अनुकूल थी उसमें कपट नहीं था करुना और ममता थी अतैव राजा युदिस्टर न सबी नरनारी ने दुरौपती की बात का समर्थन भी किया उसमें करोधित होकर भीम सेन ने कहा जिसने सोते हुए बच्चों को ना अपने लिए ना अपने स्वामी के लिए बलकि व्यर्थ ही मार डाला उसका वद ही उत्तम है भगवान श्रीकृष ने दुरौपती और भीम डालना चाहिए शास्त्रों में मैंने ही ये दो बातें कहीं हैं इसलिए मेरी दोनों आग्याओं का पालन करो तुमने द्रोप्ति को सात्मना देते समय जो प्रतिग्या की थी उसे भी सत्य करो साथी साथ भीम सेंद्रोप्ति और मुझे जो प्रिये हो वो भी करो सूत जी कहते हैं पोत्रों की मृत्यों से द्रोप्ति और पांडव सभी शुकात्र हो रहे थे जब उन्होंने अपने मरे हुए भाई बंधूओं का दाहिदी अतेस्टी क्रिया कि इसी के साथ आज का श्रीमत भागवत महापुरान प्रथमसकंद अध्याय साथ यहीं पर समाप्त होता है अगला भाग सुनने के लिए आप देखते रहे आपका अपना पसंदिता यूट्यूब चैनल अध्यात में कहानिया